हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में आपके लिए Kaksha 8वीं विषय अंग्रेजी का खंड आ और बा का संपूर्ण सॉल्यूशन लेकर आ चुके हैं। बच्चों यहाँ पर देखेंगे तो जो आपका खंड आ है, यहाँ पर ये आपके फुल क्वेश्चन है, देखिए ऊपर नीचे हैं बस और कुछ नहीं। खंड बा का भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो ये आप खंड बा प्रोजेक्ट कार्य देख पा रहे होंगे, इसका फुल सॉल्यूशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो ये कहाँ पर मिलेगा, इस वीडियो में पूरा का पूरा सॉल्यूशन आपको देखने को मिलेगा, इसलिए क्या आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। ओके, तो यहाँ से हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं जो कि खंड आ अंग्रेजी विषय का है आपका, है ना। तो अगर आपको, अगर आपने और वीडियो नहीं देखी है तो हमने सभी वीडियो डाल दी हैं, उसको कि आप कहाँ पर देख पाएंगे, चैनल पर जाना, प्लेलिस्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, वहाँ पर आप सभी वीडियो देख पाएंगे Kaksha 8वीं अंग्रेजी की, और अन्य सब्जेक्ट की भी आप देख पाएंगे Pratibha Parv जो आपके लिए जा रहे हैं। इस वीडियो में हम अंग्रेजी का फुल सॉल्यूशन खंड आ और बा बताने वाले हैं। ये प्रश्न आपको यहाँ से स्टार्ट होते हैं, सेक्शन ए दिया गया है, ठीक है बच्चों। यहाँ से चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन देखिए, neem flowers are beneficial in treating, तो ये किसके लिए होता है, तो ये होता है इंटेस्टिनल प्रॉब्लम्स, ठीक है। पहला क्वेश्चन का आपको सी वाला सही कर देना है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, dried leaves are put in cupboards to, तो ये हो जाएगा इसका कीप अवे इंसेक्ट, तो ये ऑप्शन भी आपका बच्चों सही कर देना है। इसके बाद प्रश्न तीन देखते हैं। प्रश्न क्रमांक तीन क्या दिया गया है, some people tie the leaves of neem at the entrance of their houses, तो इसका क्या कर देना, to keep off evil spirits, ठीक है बच्चों। इस प्रकार से आप क्वेश्चन तीन का आंसर कर पाएंगे। चलिए अब हम क्या नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, neem is called a wonder tree because, नीम को वंडर ट्री क्यों कहा जाता है, क्योंकि each part of the tree is useful, इसका जो प्रत्येक पार्ट होता है वो क्या यूजफुल रहता है। इसके बाद देखिए the rhyming words of good, तो गुड का राइमिंग वर्ड्स क्या होगा, तो ये वुड हो जाएगा, W double O D wood. इसके बाद प्रश्न चार देखिए, find the odd word and write, हमें फाइंड मतलब कि ओड वर्ड कर ढूंढना है और लिखना है, तो हाउस हो जाएगा ओड वर्ड, क्योंकि ये बस की यात्रा करते हैं, ट्रेन द्वारा यात्रा करते हैं और कार द्वारा, ये तीनों सिमिलर वर्ड्स हैं। ओड वर्ड क्या होगा, हाउस, हाउस में हम क्या रहते हैं। चलिए इसके बाद साथ में देखिए past simple form of the verb drink, तो पास्ट में क्या सेकंड फॉर्म आती है, तो ड्रिंक का क्या हो जाएगा, ड्रिंक्ड, है ना। चलिए इसके बाद देखते हैं आठवां, find the adverb and write, तो हमें एडवर्ब ढूंढना है और लिखना है, तो ये ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। चलिए इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक नौ, प्रश्न क्रमांक नौ से आपके जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर स्टार्ट हो रहे हैं, इनके आपको आंसर लिखना है। तो चलिए देखते हैं क्या कुछ क्वेश्चन इनमें दिए गए हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है कि write the comparative and superlative form of the given words, यानी कि हमें जो वर्ड्स दिए गए हैं उनके कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री यहाँ पर लिखना है। तो इजी का लिखना है ईजियर एंड ईजिएस्ट, तो ये आपका कंपैरेटिव है और ये आपका सुपरलेटिव है।
को भी पढ़ाई में डाउट आते हैं तो डाउटनट के साथ करिए सभी क्वेश्चनों को आउट। सबसे पहले आप अपने क्वेश्चन की फ़ोटो कीजिए और उसे अच्छी तरीके से क्रॉप कीजिए और तुरंत उसका पाइए Video solution। अब पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी डाउटनट ऐप के साथ।
या फिर आपके सिक्स से ट्वेल्थ तक हो, आईआईटी जी नीट का सवाल हो, या फिर सीबीएसई, यूपी, बिहार, राजस्थान या फिर अदर स्टेट का हो, या फिर आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी या साइंस का सवाल हो, सभी सवालों के आंसर आपको मिलेंगे डाउटनट ऐप पर। साथ में क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक आईआईटी जी, जी और नीट की ऑनलाइन क्लासेस भी आपको डाउटनट पर मिलेगी। लाखों छात्र डाउटनट से पढ़कर नंबर वन रैंक ला रहे हैं, तो आज ही डाउटनट ज्वाइन कीजिए और नंबर वन रैंक लाइए। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है।
डीप सॉरी ये आपका क्या है, डीप है, ठीक है, डी डबल ई पी, तो इसका जो कंपैरेटिव डीपर हो जाएगा और सुपरलेटिव डीपेस्ट हो जाएगा। ओके, जैसे देखिए which day comes between Saturday and Monday, तो मतलब कौन सा दिन है जो सैटरडे यानी कि शनिवार और सोमवार के बीच आता है, तो आप जानते हैं क्या आता है, रविवार आता है। तो Sunday comes between Saturday and Monday. और आप फिर क्या पूछा, write any one, write any one work that you do that day, और इस दिन आप कोई एक काम करते हैं तो क्या करते हैं, हम खेलते हैं अपने दोस्तों के साथ। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, how are the days in the south during January. तो the days in the south during January are very fine, यानी कि जो साउथ ड्यूरिंग डे होते हैं बहुत ही फ़ायदे अच्छे होते हैं। बारहवां क्वेश्चन देखिए, why did Bhola and Shanti decided to sell the horse, यानी कि जो भोला और शांति थे उन्होंने क्यों निर्णय लिया कि वो घोड़े को बेच देंगे, तो क्योंकि जो the horse trainer, जो हॉर्स ट्रेनर यानी कि जो कौन था, भोला था, एंड his wife, wife कौन थी, शांति, डिसाइडेड निर्णय लिया टू सेल बेचने का the horse घोड़े को इन the market बाजार में, because क्योंकि they thought उन्होंने सोचा दैट कि in it ate a lot of fodder like a elephant, तो ये जो घोड़ा था वो बहुत ज़्यादा खाना खाता था जैसे कि कोई एलिफेंट खाता हो। इस प्रकार से उन्होंने सोचा कि चलिए अब हम घोड़े को बेच देते हैं। चलिए प्रश्न क्रमांक तीन की ओर बढ़ते हैं। Make the format of note बनाना है, तो जो भी कोई नोट फॉर्मेट हमें बनाना है तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, जो हमें कंपनी या कोई वो है टाइटल यहाँ पर लिखते हैं, पर नोटिस यहाँ पर हेडिंग डालकर है नोटिस की हेडिंग डालेंगे। फिर इतनी जगह हम बॉडी ऑफ सेंटर लिखेंगे, यहाँ पर आप डेट लिखेंगे, नोटिस के तुरंत थोड़ा ऊपर यहाँ पर राइट साइड में डेट, फिर सबसे नीचे आपको सिग्नेचर और डिजाइनिंग करने लेना, ठीक है। इस प्रकार से आप लिखेंगे तो आपको दो में से दो अंक मिल जाएंगे। इसके बाद क्वेश्चन चौदह देखिए, write any one stanza of the poem which you like the most. जो आपका चैप्टर है उसमें से कोई एक स्टैंजा जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद है वो आप लिख दीजिएगा, ज़रूरी नहीं कि आप यही लिखें, आप चैप्टर में से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। पंद्रहवा क्वेश्चन देखिए बच्चों, पंद्रहवा क्वेश्चन क्या है, look at the picture and write eight sentence about it. तो इसके बारे में हमें एट सेंटेंस लिखना है। तो टीचर आर टीचिंग, यहाँ पर टीचर क्या पढ़ा रहे हैं, तो बच्चों सोलह ही क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ इसके साथ आपको खंड बा भी देखने को मिलेगा। तो चिल्ड्रेन are क्या सिटिंग, चिल्ड्रेन बच्चे यहाँ पर देखिए बैठे हुए हैं। लॉट्स ऑफ काइट स्टडिंग, और बहुत सारे बच्चे क्या यहाँ पर पढ़ रहे हैं, आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या बच्चे स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। Window is open in the classroom, जो क्लासरूम की विंडो है वो क्या खुली हुई हैं, अगर यहाँ पर देखेंगे तो ये खुली हुई हैं। तो इस प्रकार से बच्चों ये आपको कर लेना है। इसके बाद सोलहवां क्वेश्चन है, यहाँ से आपको सर्किल में जो दिए गए हैं उनको इनमें से एडजेक्टिव वर्ड्स हमें यहाँ पर सेलेक्ट करके लिखना है। तो यहाँ पर हैप्पी कर देना, thief, fine, clever, oldest, new, strong, smart. तो इस प्रकार से बच्चों आपको ये कर देना है। चलिए अब हम देखते हैं खंड बा का सॉल्यूशन। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे खंडवा जो कि अंग्रेजी प्रोजेक्ट का हम आपको बता रहे हैं। तो यहाँ से देखिए जो आपका स्टार्ट हो रहा है ये पहला क्वेश्चन है, ये आपके दस अंक के लिए जो दिया जाएगा पहला क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ से आपको क्या देखिए ये आपको बताया जा रहा है कि you have visited the market many times, आप क्या अपने मार्केट में कई बार गए होंगे और, और आपने कुछ बहुत सारी वस्तुएं भी देखी होंगी, आइटम्स यानी वस्तुएं। तो यहाँ पर ये आपको लिखना है कौन कौन से, जैसे ईटेबल में आपने क्या क्या देखा, फ्रूट्स यानी फल में आपने क्या देखा, वेजिटेबल्स में आपने क्या देखा, टॉयस में आपने क्या देखा और स्टेशनरी में आपने क्या देखा। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर पहला दूसरा भर देना है। यहाँ से आपको दसों के दस यहाँ से भर देंगे तो आपको यहाँ से दस अंक मिल जाएंगे, ठीक है। मुझे आशा है कि आप ये दसों में से दस भर देंगे और दस अंक प्राप्त कर लेंगे। फिर इसके बाद क्वेश्चन दूसरा स्टार्ट होता है। बच्चों यहाँ पर आपको महात्मा गांधी का जो डायग्राम है वो चित्र है वो आपको यहाँ पर चिपकाना पड़ेगा, तभी आपको फुल अंक मिलेंगे। और यहाँ पर सेंटेंस बोल रहा था कि आपको पांच सेंटेंस लिखना है, तो यहाँ पर हमने महात्मा गांधी जी के बारे में पांच सेंटेंस लिखे हैं, आप देख लीजिएगा। इसके बाद फिर जवाहरलाल नेहरू, तो यहाँ पर आपको जवाहरलाल नेहरू जी की फ़ोटो चिपकाना है यहाँ पर, ठीक है। फिर इसके बाद इनके बारे में आपको पाँच सेंटेंस मैंने यहाँ पर आपको लिख दिए हैं, ठीक है। ये पांच सेंटेंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। इस प्रकार से Kaksha 8वीं अंग्रेजी के जो Pratibha Parv का मूल्यांकन worksheet है टोटली हमने पूरा बता दिया है। अगर अभी तक और सब्जेक्ट की नहीं देखी है तो देख लीजिए। I hope, मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं।